तो आज हम बात करने वाले chapter 11 जो लोग देख रहे हैं LDH, ketone तथा carboxlick amaliki की carboxlick amaliki की carboxlick acid आपका क्या होता है पहुत आसान है यह इसका ipac नाम, साधरण नाम कैसे लिखा जाता है पहुत ही आसानी से हम लोग देखते वाले है तो आज हम इसके बारे में जानेंगे बात करें कारगोक्सलिक अम लिकी तो इसके फॉर्मुला देख सकते हो R-C-O-O-H होता है R-C-O-O-H होता है इसका फॉर्मुला होता है तो भाई इंपोर्टेंट है इसलिए वीडियो को प्लीज लाश तक देख सके इसकी बना कीज़ेगा ठिक है R-C-O-O-H इसका फॉर्मुला होता है अब यहां यह जो R-C-O-O-H है यहां पर आर क्या है R आपका Elkenne समनो है R क्या होता है यहां पर Elkenne Elkenne मतलब जैसे आपका Theil हो गया Ethyl हो गया इसका पहला सद से और होता है है ये इसका पहला सद से यह इसका दूसरा सदस है अगर आपको तीसरा सदस है चाहिए तो आपको यह लगाना पड़ेगा इसके साथ C2H5 COOH अभी बताएंगे क्यों यह तीसरा यह पहला क्यों है अगर चौता सदस चाहिए तो आप क्या लगा दोगे C3H7 COOH देखो आप यहां पर होता क्या है जिस देखो एक कार्बन यहां पर तो कैसा पहला कार्बोक्स लिका में अगर यहां पर देख सकते हो दो कार्बन तो दूसरा कार्बोक्स लिका में और यहां गिनो दो एक तीन कार्बन तो तीसरा कार्बोक्स लिका में ठीक है इनको हम किस नाम से पुकारते हैं फिर आयूपेसी नाम देखेंगे ठीक है तो इसका बात करें क्या नाम होता है इसका नाम होता है फार्मिक अमले क्या नाम होता है इसका फार्मिक अमले इसका ठीक है इसका तो आपको यादी करना पड़ेगा क्योंकि साधान नाम याद करना पड़ेगा आउपेसी तो निकालना सिखा देंगे ठीक है और इसका नाम होता है एसीटी गमल क्या नाम होता है ACT GAML फार्मिक GAML और ACT GAML ज्यादा इनके नाम यहार रखना कि इसका फार्मिक GAML होता है इसका ACT GAML हमाइ एक कोर्स पे भी है फार्मिक और ACT ठिक है आब हम बात करेंगे इसका IPSC नाम कैसे निकाला जाता है इनके सब के आप निगाल पाओगे बहुत ही आसानी से तो आपको आयूपेसी नाम निकालने पर इतना यार रखना है कि आपको उसके लाश्ट पर नाम लिखते हैं समय क्या करना है लाश्ट पर ओई कमल जोड़ना है मतलब ओई कमल कैसे जोड़ना है वो अब देखेंगे हम ठीक है जैसे हम पहला देख रहे हैं एकजामपल ले रहे हैं हसी डबल ओ एच हमने ले लिए हसी डबल ओ जिसका नाम फार्मी कमल है साधार अनम अब आयूपेसी नाम हम लोग निका कितने कार्बन एक कार्बन तो एक कार्बन के लिए आपको पता होगा क्या लगता है मेथ क्या लगता है मेथ ठीक है दो कार्बन के लिए क्या लगता है एथ लगता है तीन कार्बन के लिए क्या लगता है ठीक है तो इतना तो आपको पता ही होगा ठीक है तो देखो आप ब फ्लस ओीक, क्या हो जाएगा मेथेन, फलस ओीक अमठेन अब आपको सिंपली इसको जोर देना तो हो जाएगा मेथे 90 अमठो जोओ जाएगा इसका नाम हो जाएगा अब बताओ कुछ दिखना इस पे किया कि आपने देखो हमने आप एक कार्बन की संख्यागी नहीं कितने कार्बन एक कार्बन तो एक कार्बन क्रेम ने simple क्या लगा दिया मेथ आप आपको पठाए single bond है तो क्या लगा होगे एन तो methane लिख दिया प्लेस आपको बस लाश पे क्या जोड़ना है ओई कमल है, छोड़ दो मेथेन ओई कमल अगला एक्जाम पर देखो, CH3COOH इसका लिखना है इस पे कार्बन गेनो, एक कार्बन ये एक कार्बन ये, दो कार्बन, दो कार्बन लिखना है, तो आपको simply क्या लिखना है, एःथ, क्या लिखना है एथ, एथ लिख दिया और फिर single bond है, तो क्या लगएंगे एंट, एथेन आपको simple लिख देना है, अब लाश पे क्या लगाना है ओई कमल, बस जोड़ दो ओई कमल क्या नाम हो जाएगा एथे नोईक अमल ठीक है एथे नोईक अमल देख सकते हो कितना असान है इसका नाम लिखना तो बस आपको सबसे पहले क्या करना है कार्बन की संख्या गिन नहीं है कार्बन की संख्या गिन होगे फिर क्या करोगे आपको लाश पर ओईकमल लगा देना ह अब इसके नाम की बात करें तो कितने कार्बन दो एक तीन कार्बन तीन कार्बन के लिए लगाते है प्रोप तो सिंप्ली क्या लिख दो प्रोप लिख दो फिस सिंगल बॉइंड आपको पता होगा तो प्रोपेन सीधा सीधा लिख दो आप क्या लाश पर लगा ना ओई कम ल के नाम लिखना आपका फारमिक कमल ले एकि टी यह तो सादा अथा नाम हो गए आई यूपेसई निकाला कितना ज्यादा ही आसान है आपको कियो अपको कार्बन की संख्या गिन्निक कितने कार्बन बस उतने लगा देना अब लाश पर लगा तो बस करें कि कैसे लिखा जाता है इंका आधी नाम करण देखी है अब अगली वीडियो में मुझेंगे फार्मिक अमल और एसीटी के अमलिक के बारे में तो भाई वीडियो अच्छे लिखा हो तो फीडियो को लाइक कर दीजेगा ओके थैंक्स वाचिंग वीडियो